साहाल Boom Everyone ने वीडियो भीडियो फो वर दो हुआइग है अब टेट्रालीजी मतलब कि हमारे पास चार चीज़े होती हैं इसमें अब देखो अब टेट्रालीजी ओ फ्यलिट इस बेसिकली सायानॉर्टिक हार्ड डिजीज अब psycho psychotic heart disease की बैक धने characteristics की बतायी थी कि में यवार्थ हो रहा था और रच से लऽ्ड होने की ही वज में हमारे पाता वनीज बचा नीला पड़ जाता है ठीक है इसलिए इसको psychotic heart disease क्या ने ठीक है अब यह थो है न यह हमारे पास तब तक नहीं होता, well like does not present until one to two month ठीक है, एक से दो वों मन तक तो ये present नहीं होता है, ठीक है ताइक है, इसलिए है हमारे पास जो अच्छा, even though हमारे पास tetralogy of pellet जो होता है, वो बहुत common होता है, ठीक है लेकिन बर्थ की बात करें कि बर्थ पे कौन सी common disease होगी, तो वो हमारे पास transposition of the great blood vessels होगी, ठीक है, ना कि हमारे पास tetralogy of pellet ठीक है अब इसमें हमारे पास कुछ components होते हैं, ठीक है, मैंने आपको बता है कि इसमें चार components होते हैं, ठीक है pulmonary stenosis के बाद होगा right ventricular hypertrophy, फिर आपका आजाएगा over riding of the iota, ठीक है और last में आपका आजाएगा ventricular septal defect, ठीक है, क्या हुए है, पहले आपका pulmonary stenosis होई है, फिर right ventricular hypertrophy होई है उसकी वैसे आपका right ventricular hypertrophy की वैसे आपकी over riding of iota हो गया है, ठीक है और end में आपका आगया है ventricular septal defect, अच्छा जी, अब मैं आपको pathology की बात बताता हूँ ठीक है, देखो pulmonary stenosis होई है, मतलब pulmonary stenosis का मतलब यही होता है, कि जो pulmonary circulation है, वैसे वो हमारे पास पिचक गई है, ठीक है पिचक गई है, तो उससे blood कम जाएगा, जब कम जाएगा तो right ventricular की hypertrophy हो जाएगी अब right ventricular की जब hypertrophy होगी, तो उसकी वैसे क्या होगा, कि हमारे पास दो ventricular के बीच में एक सुराख बन जाएगा ventricular septal defect बन जाएगा, अब septal defect की वैसे हमारे पास right to left shunt होना शुरू हो जाएगा अब right to left shunt होगा, तो उसकी वैसे क्या होगा, कि हमारे पास iota जो है, वो override करना शुरू कर देगा, ठीक है override होगा, और end में हमारे पास sinotic heart disease हो जाएगी, ठीक है अच्छा, अब आते है clinical features पे, ठीक है, तो बच्चा जब आपके पास आएगा, तो sinotic heart disease है, तो sinosis होगी बच्चे की ओठीक है, इसके लावा बच्चे में होगी clubbing, ठीक है clubbing होगी, ठीक है, अच्छा, clubbing के बद बच्चे में होगा dyspnea on exertion, ठीक है मतलब कि जब बच्चा की कोई exercise करेगा, या कोई जादा खेलेगा, कुदेगा, तो उसको sansus की उख़ड़ना शुरू हो जाएगी, ठीक है, तो उस state में बच्चे को ये कहा जाता है, कि तुम जो है, वो squat position में बैट जोगे, ठीक है तो उसकी वैसे आपका जो venus return है ना, सही है, आपके lower limb से आपके heart की तरफ वो कम हो जाएगा, जब वो कम हो जाएगा, जब वो कम हो जाएगा, तो ultimately, आपके heart पे जोर कम पड़ेगा, ultimately, आपके जो symptoms होंगे, dyspnea वगरा होगा, वो improve हो जाएगा, ठीक है इसके लावा, patient में systolic ejection मरमर होगा, ठीक है, अब systolic ejection मरमर की होगा, क्योंकि patient में pulmary stenosis थी, अब stenosis, already stenosis है, ठीक है, तो उसकी वैसे क्या होगा, कि patient जब syst加入 होगी, मतलब जब ventricle contract करेगा, ठीक है, तो उसकी वैसे आपके ejection मरमर बनेगगा, ठीक है, eject होगा blood आपका एक ventrical से दूस्टर ventrical में और एक मरमर मतलब एक abnormal heart sound प्रोडियोस होगा ठीक है अब वो जो है वो हमारे पस thrill भी हो सकता है और hive भी हो सकता है ठीक है अब thrill जो होता है वो होता है अच्छा अब thrill तो आपको इसी तरह सुनाई दे देगा और hive जो होता है वो आप ऐसे left sternum पे जब आप रखोगे ना heart तो वो आपको feel होगा ठीक है इसके लाबा S2 sound जो होगा ना वो हमारे पस soft हो जाएगा due to pulmonary stenosis ठीक है S2 softly हो जाएगा ना क्योंकि हमारे पस S2 sound होता है और ना वो हमारे पस iotic और pulmonary wall होती है ना दोनों की closure से बन प्रोडियूस होता है ठीक है अब iotic wall तो close जी नहीं सॉरी जो pulmonary wall है वो तो close जी नहीं होगे तो ultimately आपका सब iotic wall की closure की वाईसे आपको sound produce होगा ठीक है अच्छा जी अब आते हैं इसकी diagnosis पे ठीक है आप आप हमरे पास incorporate होगा हमत्रोक्रेट जो होगा वो भी increase होगा क्यों कि बोडी बेसिकली होता क्या है कि हमारी body में गंदा blood होता है वो circulate करना शूरू कर देता है जो वह गंदा blood circulate करते तो body यह समझते है कि body में bloody कम है ठीक है तो ultimately वो कोशिश करते है compensatory hypoxemia उसको कहते हैं कि वो कोशिश करते है कि वो जादा से जादा blood बना है तो HV भी जादा आपका hematokrit भी जादा आपका RBC भी जादा है ठीक है जिसकी वैसे patient में polysatemia होता है ठीक है और ultimately clot formation भी हो सकती है ठीक है एक तो आपने general investigation की जिसमें आपका CBC किया जिसमें आपका HV और RBC hematokrit यह जादा हो गई है ठीक है जब आपने specific investigation की है तो आपने chest x-ray की है अब chest x-ray में आपको boot shape heart मिले है ठीक है एक तो boot shape heart है ठीक है इसके इलावा जो lungs की fields होती है आप वो हमारे पास reduced हो चुकी होंगे ठीक है due to reduced pulmonary flow ठीक है pulmonary flow कम है pulmonary flow कम होने की वाई से जो lungs की marking थी और जो lungs की field थी ना वो हमारे पास lost हो चुकी है ठीक है अच्छा जी इसके लावा आपने ECG की ECG में क्या होगा right access deviation होगी ठीक है right side पे access deviate कर जाएगा क्योंकि abnormality obviously right side पे ही है ठीक है eco करेंगे वो हमारे पास gold stranded होता है जो भी हमारे पास findings होती है ना वो हमें eco में मिल जाती है ठीक है इसके लावा हम लोg cardiac catheterization and geography करते हैं तो उससे भी हमें होती है जितनी भी हमारी अपना हमेलेटी होती है यहां में पता लग जाता है ठीक है तो आपने क्या किया है जनल इस्टिकेशन जिसमें हमें हमेर्टोक्रोट और आपका अर्बीसी जादा हो गए specific में आपने चेस्ट एक्सरेई ECG एको और catheterization और एंजिग्राफिक ही है ठीक है अब हार्ट में basically आपने यही तीन investigation mostly आपकी diseases में होंगी जस्ट एक्सरे है ECG है और ECOW है ठीक है अब आते हैं इसकी management पे ठीक है management में आपने क्या करना है आपके अपने पेशन को hydrate कर लेना है सबसे पहले आपने क्या करना है ठीक है अगर आपका तंपरेशन बहुत जादा हो गया तो oxygen कंजब्शन जादा हो जाएगी ठीक है तो ऐसा हमने करवाना नहीं है इसलिए हमने temperature maintain रखवाने है इसके लब आपने पेशन का glucose level Hb hematokrit इसको भी monitor रखना है iron supplements भी patient को देते रहने हैं ठीक है क्योंकि obviously ऐसा नहों कि patient में iron deficiency anemia होना शुरू हो जाए ठीक है अच्छा जी तो पहले आपने hydrate किया patient को आपने जो है उसको monitor किया है glucose वगयरा आपने उसको iron supplements नहीं उसका temperature monitor किया है ठीक है अच्छा इसके अलावा आपने patient को antibiotics देनी है prophylactically ताके infective endokiditis का जो risk है ना वो reduced हो जाए क्योंकि sluggish blood flow है ठीक है